Good morning. चलिए तो आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं कौन सा topic, step to find Q point और ऑपरेटिंग पॉइंट। स्टेप कैसे हम लोग क्यू पॉइंट या ऑपरेटिंग पॉइंट निकालते हैं, इसका एक स्टेप देखिए। ये जो स्टेप है अगर आप इसको अच्छे से समझ लेते हैं तो कोई भी बाइसिंग सर्किट को सॉल्व करना आसान हो जाएगा। और आज कसम खा लीजिए इस बात को, मैं बहुत कसम खिलाता हूँ आप लोगों को, तो उसमें से कसम ये खाना है कि मैं जिस तरीके से स्टेप लिखा हूँ गलती से भी इस स्टेप स्टेप को ब्रेक नहीं कीजिएगा। अगर कोई भी न्यूमेरिकल आता है बाइसिंग सर्किट से तो इतना समझ लीजिए कि ये जो पांच गो स्टेप हम बताए हैं, जिसने इस पांच स्टेप को फॉलो किया वो हर क्वेश्चन को न्यूमेरिकल को बना लेगा या कोई भी बाइसिंग सर्किट को बना लेगा। वो तो मैं करके दिखाऊंगा, सर्किट को ले जाकर सर्किट को सॉल्व करके मैं दिखाऊंगा, ठीक है, और एक एक करके बताऊंगा कि कैसे ये पांचों स्टेप फॉलो हो रहा है। लेकिन पहले स्टेप को पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं, जान लेते हैं, उसके बाद आपका जो भी इस पे और क्यूरीज होगा उस पर बात करेंगे। कहता है step to find the Q point और ऑपरेटिंग पॉइंट। ऑपरेटिंग पॉइंट या क्यू पॉइंट को निकालने के लिए हमने हम लोग कौन कौन सा, ठीक है, स्टेप फॉलो करते हैं। कहने का मतलब ये हुआ कि ये मेरे पास, ठीक है, डी सी लोड लाइन हम लोग खींचते हैं और इस डी सी लोड लाइन में ये बिंदु कहीं भी लेते हैं और यहाँ पर हम लोग, ठीक है, एक बिंदु लिए, इस बिंदु का नाम है क्यू पॉइंट, सही है। और हम लोग क्यू पॉइंट का एग्जैक्ट लोकेशन फाइंड करना चाहते हैं, क्यू पॉइंट फाइंड करना चाहते हैं। तो आपको क्यू पॉइंट कैसे फाइंड कीजिएगा, सबसे बड़ा क्वेश्चन है। अब क्यू पॉइंट कैसे फाइंड करेंगे सर, तो इसी क्यू पॉइंट को फाइंड करने के लिए मैं आपको पांच स्टेप दे रहा हूं, ठीक है। पहला स्टेप क्या है, draw the base circuit. Sir base circuit को ड्रॉ कीजिए। सबसे पहला स्टेप आपके सामने क्या दिख रहा है, बेस सर्किट को ड्रॉ करना है। तो सर बेस सर्किट कैसा, कहाँ, किधर, तो मैं आपको सर्किट दूंगा या एग्जाम में सर्किट देगा या नाम लिख के देगा, ठीक है, जो कि मैं आपको अलग अलग बाइसिंग सर्किट के बारे में बताऊंगा। चलिए दूसरा है, देखिए मैं बाइसिंग सर्किट आपको दिखाता हूं कौन कौन सा नाम आएगा। आपके पास कौन कौन सा बाइसिंग सर्किट है, एक का नाम है FIXED BIAS, एक का नाम है base bias with emitter feedback, दूसरा नाम है base bias with collector feedback, फिर नाम है, ठीक है, वोल्टेज डिवाइडर बायस, इसको सेल्फ बायस भी कहते हैं, और लास्ट है इमीटर बायस। तो ये सर्किट बना होगा, मैं एक एक करके सर्किट बना रहा हूं और इसी सर्किट को जब हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है, तो उसमें जो बेस सर्किट होगा सबसे पहले उसको बनाना है हमें, बेस साइड का सर्किट अभी बनाए नहीं है, मैं सर्किट ला के दिखाऊंगा। उसके बाद हम लोग हम लोग आईबी निकालेंगे। क्या निकालेंगे? फिक्स है, क्या निकालेंगे? पहला स्टेप क्या कैलकुलेट करना है? आईबी। आईबी मतलब बेस करंट। क्या निकालना है? एकदम पहला, सबसे पहले क्या निकालना है? Base current. कहां कहां? बेस सर्किट में क्या लगाकर? यस, केवीएल लगाइएगा तो एक इक्वेशन आएगा, उस इक्वेशन में आईबी भी मौजूद रहेगा और उसी आईबी को साइड कर देना है, वो मान हो गया। न्यूमेरिकल में उसका वैल्यू दिया रहेगा, सबका वैल्यू पुट कीजिएगा, आंसर मिलेगा। यस, सबसे पहले क्या निकालना है हमें? अरे सबसे पहले क्या निकालना है? बेस करंट निकालें, आईबी निकालना है। कहां से निकालेंगे? बेस सर्किट में केवीएल लगाकर, बेस सर्किट में। यस। दूसरा सुनिए, दूसरा क्या निकालेंगे? आईसी। क्या निकालेंगे? आईसी। दूसरा क्या निकालेंगे? आईसी। आईसी निकालने के लिए हमें बीटा और आईबी की जरूरत पड़ेगी। तो अरे आईबी तो निकाले हो, अरे पहला स्टेप में आईबी निकाले हो, और बीटा हर क्वेश्चन में दिया रहेगा एकदम। बीटा एक जब मैन्युफैक्चरिंग होता है ट्रांजिस्टर का कंपनी में, उसी समय बीटा दिया रहता है, तो बीटा दिया रहेगा। ठीक, आगे तीसरा, ड्रॉ the collector circuit. जैसे बेस सर्किट बनाए थे वैसे ही कलेक्टर सर्किट बनाएंगे और उसमें भी केवीएल लगाएंगे और उससे निकालेंगे आईसी। क्या निकालेंगे? और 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 सुनो, जब तुम किसमें के I C, sorry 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 calculate the V C, क्या निकालेंगे? वीसी। अरे कलेक्टर सर्किट से क्या निकालेंगे? वीसी। आईसी तो निकाल लिए हैं हम लोग, क्या निकालेंगे? वीसी। और जब निकल गया तब लास्ट में लिखेंगे एकदम बहुत ही अच्छे से क्यू पॉइंट का कोऑर्डिनेट। क्यू पॉइंट का कोऑर्डिनेट बराबर होगा, पहले वीसी होता है, अरे हाँ, पहले कौन होता है? वीसी होता है, उसके बाद कौन होता है? आईसी होता है, वीसी कॉमा आईसी। बस जो जो मान वीसी का मिलेगा उसको यहां रख दीजिएगा, आईसी का मिलेगा उधर रख दीजिएगा, यही क्यू पॉइंट का कोऑर्डिनेट कहलाएगा, इसी को क्यू पॉइंट का कोऑर्डिनेट कहेंगे। अब आप कहोगे कि सर एक कैलकुलेट करके दिखाओ तो ज़्यादा बेटर समझ में आएगा। चलते हैं कैलकुलेट करके देखते हैं एक एक करके, और ठीक है इसको हम कैसे स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे आप एक एक करके देखते जाइए, बस समझते जाइए। तो अब हम लोग जो पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम पहला बाइसिंग सर्किट हम लोग पढ़ेंगे, और पहला बाइसिंग सर्किट क्या है उसको समझेंगे। चलिए तो इसको नोट कर लीजिए। तो पहला बाइसिंग सर्किट क्या है हम लोग का? बाइसिंग सर्किट का नाम है फिक्स्ड बायस सर्किट। इस बाइसिंग सर्किट को अभी हम लोग पढ़ने जाएंगे और इसमें ये देखेंगे कि जो हम लोगों ने पांच पॉइंट अभी क्यू पॉइंट को निकालने के लिए यूज किया वो इसमें कैसे फॉलो होता है। मैं इसमें ज़रूर स्लो हूँ आप लोगों के लिए, लेकिन अगर एक समझ में आ जाएगा तो आप हर को आलम आराम से नेक्स्ट का सब बना पाएंगे, क्योंकि हर सर्किट के बारे में कुछ लिखना ज़रूरी होता है, इसलिए मैंने कुछ दो तीन पॉइंट्स लिख रखे हैं जानकारी के पॉइंट ऑफ व्यू से। सबसे पहले तो फोटो को याद कर जाइए। ये जो आपके सामने फोटो दिख रहा है, इस फोटो का नाम है फिक्स्ड बायस सर्किट। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आएगा एग्जैक्ट सेम इमेज के साथ आएगा, सर तो एग्जाम में क्वेश्चन यही रहेगा? हम बोले एकदम यही रहेगा। यहाँ पर मान रहेगा हो सकता है दस किलो ओम, यहाँ रहेगा पाँच किलो ओम, यहाँ सात किलो ओम, यहाँ बारह किलो ओम, मतलब कुछ भी वैल्यू वो दे सकता है। और यहाँ पर दे देगा दस वोल्ट, बारह वोल्ट, पंद्रह वोल्ट, और बीटा का मान दे देगा डेढ़ सौ, सौ, नब्बे, पंचानवे, क्योंकि हम लोग जानते हैं बीटा का मान। तो वो सारे मानों को दे देगा और कहेगा क्यू पॉइंट निकालो। क्या फोटो यही रहेगा? फिर से बोल रहे हैं हाँ, फोटो यही रहेगा, फोटो नहीं बदलने वाला। यानी ऐसा फोटो देख लिया तुम तुम तुरंत दिमाग में सेट कर लेना ये FIXED BIAS है। कौन सा? कैसे पहचानेंगे FIXED BIAS है? तो मैं आपको थोड़ा एक्सप्लेन करता हूं पीछे ले जाकर। पीछे थोड़ा जगह होगा होगा नहीं है तो हम दूसरा जगह बनाइए लेंगे, यहाँ जगह बन है थोड़ा यहाँ बना देते हैं। आप देखिए, जब आप ट्रांजिस्टर के बारे में थोड़ा मोड़ा स्टडी कर रहे थे तो आपको ये बताया गया था कि यहाँ से इधर ऐसे रेसिस्टेंस लेना और यहाँ पर एक बैटरी जोड़ना। इस बैटरी का नाम वी सी सी हुआ करता था, याद है? और यहाँ एक रेसिस्टेंस जोड़ने पर यहाँ पर एक बैटरी ऐसे जोड़ते थे, इस बैटरी का नाम वी बी बी हुआ करता था, ठीक। और इसी से हम लोग डी सी लोड लाइन भी खींचे थे। अरे हाँ हाँ, तो जनरली इसी से तो हम क्यू पॉइंट निकाले थे सर, हम एकदम निकाले थे। लेकिन सर अभी जो आप सर्किट बता रहे हैं उसमें दो गो बैटरी का नाम नहीं है, एक ही गो बैटरी है, है ना, और वो फिक्स्ड है, और फिक्स्ड का मतलब वो नहीं बदल सकता है, जो हम लोग दोनों। तो यही बात यहाँ पर पहला पॉइंट में मेरा मेंशन किया हुआ है, पढ़िए। It is the simplest biasing circuit used to bias B J T is called as fixed bias. सबसे साधारण, आसान, सबसे इजी जो हम लोग बाइसिंग यूज करते हैं, सबसे पहला बाइसिंग, उसका नाम है FIXED BIASING. क्योंकि टिल now हम लोग अभी तक हम लोग किसी भी ट्रांजिस्टर सर्किट में दो तरह के वोल्टेज का प्रयोग कर रहे थे, एक का नाम है वी सी सी और दूसरे का नाम है वी बी बी। अभी अभी दिखाया आपको वी सी सी और वी बी बी दोनों यूज हो रहा था, लेकिन अब हमें अब हमें एक सिंगल बैटरी का यूज करना है और एक बैटरी का नाम कौन है? वी सी सी। सर बेस में भी यही बैटरी जाएगा और ठीक है कलेक्टर में भी यही बैटरी जाएगा। क्या ट्रांजिस्टर काम करेगा? यस काम करेगा। सर ऐसा क्यों कर रहे हैं? तो मैंने आपको शुरू में बोला था क्यू पॉइंट को स्टेबल करने के लिए। किसको? क्यू पॉइंट को स्टेबल करने के लिए। क्या क्या क्या? क्यू पॉइंट को स्टेबल करने के लिए। यस, उसने कहा कि दोनों बैटरी में से एक बैटरी मिला के लगा दो वी सी सी, दोनों को सेम बैटरी जाएगा, पैरेलल कनेक्शन है, इधर भी वो वी सी सी जाएगा और इधर भी वी सी सी जाएगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि एक ही बैटरी लगा रहे हैं, दोनों में अभी तोड़ के दिखाएंगे हम आपको, ठीक है। लेकिन दिखने में एक ही बैटरी दिख रहा है, दिखने में एक ही बैटरी दिख रहा है। अब एक ही बैटरी दिख रहा है तो ऑब्वियस सी बात है कि अब सर इसका क्यू पॉइंट कैसे कैलकुलेट होगा ये बताइए। पहले दो बैटरी था, अब एक बैटरी है, पूरा कैलकुलेट करना है। तो इस वी बी बी और वी सी सी दो बैटरी के जगह पर हम लोग सिर्फ एक ही बैटरी का प्रयोग कर रहे हैं, इसका नाम है वी सी सी।
और एक ही बेस बेस में एक एक रेसिस्टेंस का प्रयोग किया जाता है आर बी, इसीलिए एक और नाम इसका पड़ता है बाबू, उस उसका नाम सुन लो, single base resistor biasing. Single base, ऐसे इस नाम से ये फेमस नहीं है, ये सिर्फ जानकारी के लिए हुआ, लेकिन हम लोग को जो फेमस नेम है वो है फिक्स्ड बायस सर्किट। कौन सा? Yes correct. तो एग्जाम में बहुत ही फेमस फिक्स्ड बायस के नाम से ही पूछेगा, लेकिन जानकारी रखने में क्या जाता है। सिंगल बेस रेसिस्टर बायसिंग अगर पूछता है तो हम लोग इसी को बना के आएंगे। लेकिन ऐसे मैं आपको बता दूं, हम लोग जनरली किताबों में जब देखेंगे, मैक्सिमम किताबों में यही किताब नाम मिलेगा, उसका नाम है फिक्स्ड बायस सर्किट। तो सर पहले तो भाई इसको एकदम इमेज में इमेज बना के एकदम दिमाग में चिपका लो कि ऐसा फोटो दिखेगा, तो हम इसको क्या बोलेंगे, फिक्स्ड बायस। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिक्स्ड बायस हो गया। अब आते हैं इसके एनालिसिस पे, क्योंकि इसका एनालिसिस करना बहुत ज़रूरी है। अब मेरे साथ एनालिसिस करना है, क्योंकि मैं अगर एनालिसिस करते हुए आपको ले जाऊंगा तो आप मेरे करने के तरीके को कॉपी कीजिएगा एकदम एग्जैक्टली वैसे ही आप अगले सर्किट के लिए भी कीजिएगा। सोचिएगा कि मैं कैसे माने स्टेप को फॉलो कर रहा हूँ, वैसे आप कीजिएगा, एकदम बनेगा। तो चलिए फिर से उस सर्किट को डिज़ाइन करते हैं जो सर्किट आपके पास था, ठीक है, ओके। पता नहीं इसमें कॉपी होता है कि नहीं होता है जी वाला, पता नहीं कॉपी होकर उसमें चला जाता है, पेस्ट होता है, हमको नहीं मालूम, हमको पता नहीं है इसके बारे में। सेलेक्ट करते हैं, देखते हैं, हो गया, कॉपी वॉपी होगा मोर में ना, इंसर्ट लेंगे तो कहाँ जाएगा, नहीं लेगा, कॉपी करने का नहीं ऑप्शन है ना, छोड़ो हटाओ, नहीं है ना, कैप्चर कहाँ से होगा, हाँ अच्छा वहाँ से कैप्चर होकर उसमें ले जाना, वही ना, नहीं जाएगा, उसमें भी नहीं जाएगा। चलो कोई बात नहीं यार, बना देते हैं फिर से एक बार, एक फोटो बनाने में कितना देर लगेगा। चलिए आओ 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 इधर आ जाओ, चौथा में जा रहे, चलिए बनाते हैं फिर से, फिर से बनाएंगे, अच्छा रहेगा, आदत हो जाएगा हम लोग को बनाते बनाते। देखो जी समझो अच्छा से, सॉरी ध्यान से सुनेगा, सर्किट को अच्छा से देखेगा। ये ट्रांजिस्टर है, बी जे टी में नीचे ऐसे, ऊपर में एक रेसिस्टेंस लगता है, मालूम है, फिर इधर से एक रेसिस्टेंस लगता है, मालूम है, दोनों को मिला दिए, ऊपर में हो गया, इसका नाम हो गया प्लस वी सी सी। अच्छा सबको समझ में आ रहा है, नीचे ग्राउंड हो जाता है, करेक्ट, और यहाँ से ऐसे गोल घेरा लग जाता है, ठीक। चलिए अब आते हैं थोड़ा सा और उधर, फिर पेज इधर, बार बार पेज बदलेंगे हम क्योंकि कुछ समझाना है हमें। इस सर्किट को गौर से देखिए, इस सर्किट में कुछ चीज़ें हिडन हैं जो आपको हमेशा बना लेनी होंगी। कभी भी कभी भी बाइसिंग सर्किट बनाने जाइएगा तो वो काम मत छोड़िएगा जो हम अभी कर रहे हैं, एकदम जरूर कीजिएगा। वो काम क्या है सर बताइएगा तब तो पता चलेगा। तो यहाँ से यहाँ तक एक बैटरी बनता है, इस बैटरी का नाम कहलाता है वी बी ई। क्या कहलाता है बाबू?
क्या कहलाता है, और यहाँ प्लस देते हैं और यहाँ माइनस देते हैं। ये वीबी एकदम लिखना ही है, बेस और इमीटर है, वीबी देना ही देना है। क्या देंगे? वीबी देंगे ही, वो छिपा है। दूसरा, यहाँ से यहाँ तक एक बैटरी लेना जरूरी है, इस बैटरी का नाम है वीसीई। क्या कोई भी बाइसिंग सर्किट हो, ये प्लस और ये माइनस एकदम मस्ट है। ये नहीं दीजिएगा तो आपका कोई भी बाइसिंग सर्किट नहीं बनेगा या प्रॉब्लम आएगी। और ऐसा नाम पहले भी सुन चुके हैं हम लोग बाइसिंग सर्किट बनाते समय। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। हमें पता है यहाँ और यहाँ का बैटरी हम नहीं दिखा रहे हैं, पहले तो इसको तोड़ने सीखिए। ऐसा क्वेश्चन आए, सबसे पहला काम क्या करेंगे, वीसीसी को बोलेंगे भाई तुम इधर के लिए भी हो इधर के लिए भी, बोलेगा हाँ एकदम है, तो पहले तुम तो अपने आप को बंटवारा कर लो। बट बोला ठीक है, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। देखिए एकदम बढ़िया से समझिए और एक एक करके समझिए, ऐसा नहीं कि बाद में कुछ हो समझ में नहीं आए। ये देखिए ऐसे तोड़ दिए, क्या किए समझ में आया? बोले वीसीसी इधर भी है, वीसीसी इधर भी है। हम बोले नहीं दोनों साथे मत रहो, पहले बंटवारा कर दो। तो मैंने बंटवारा कर दिया। तो क्योंकि वोल्टेज का पैरेलल कनेक्शन में वोल्टेज बराबर बराबर होता है, मालूम है तुमको? हाँ, इसका मतलब वीसीसी बोलेगा भाई इधर भी वीसीसी ही लगेगा और इधर भी वीसीसी ही लगेगा। नहीं समझ में आया? हाँ जी, क्योंकि पैरेलल में वोल्टेज का बंटवारा होता नहीं, कि पैरेलल में होता है वोल्टेज का बंटवारा? नहीं ना, पैरेलल वोल्टेज बढ़ता है जी, हाँ बढ़ता है तो हाँ इक्वल इक्वल बढ़ता है, बढ़ता है कि नहीं बढ़ता है? अरे नहीं बढ़ता है यार, बढ़ता तो दिक्कत हो जाती फिर। ये हो गया आर बी और ये क्या हो गया आर सी, यहां तक कोई दिक्कत नहीं ना। अब हम तीसरा स्टेप में लेके जा रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा, सर्किट को समझिएगा। हम उस सर्किट का भी यूज नहीं करेंगे, ई सर्किट का भी यूज नहीं करेंगे, अब जो बना रहे हैं उसका यूज करेंगे, क्योंकि इसमें भी केवीएल लगाना बहुत मुश्किल का मुश्किल क्या, बच्चा लोग का साइकोलॉजी है, हम तो उसी में लगा सकते थे, लेकिन आपको समझ में नहीं आएगा, तो समझने की कोशिश करते हैं। <coughs> सुनिएगा, अभी और आगे बढ़ते हैं, रुकिए, उसके बाद फिर पीछे चलेंगे एक बार। अभी करंट वरंट नहीं बताए हैं किसी में, ध्यान रखिएगा। आइए सुनिएगा मेरा बात। अब इसमें हम क्या करने जा रहे हैं, हम बोले क्या, सुनो सुनो, बोले ना ए भाई तुम इधर आओ, हम बोले तुम प्लस वीसीसी, बोला हाँ, और तुम माइनस है, तुम मिल के ऐसे करके जोड़ नहीं सकते हैं, हाँ ना, और इधर भी जोड़ सकते हैं, इधर वाला प्लस पकड़ लेंगे और माइनस पकड़ लेंगे, ऐसे नहीं जोड़ सकते हैं, वही तो करेंगे तो लूप बन जाएगा, और लूप बनाने के बाद केवीएल लगाना आसान हो जाएगा। यही तो करना था सर, हर सर्किट में ही करना है, कितना आसान हो जाएगा। चलिए तो इधर ऐसे, यहाँ ऐसे, और एरो मार्क नीचे, और ऊपर में इधर से आर, इधर से इसको ऐसे थोड़ा लो, ऐसे ऐसे ऐसे, इधर ऐसे, सर आरसी यहाँ पहुंचा दिए, अरे आरसी यहाँ पहुंचा दिए जी, इधर प्लस इधर माइनस, और इसको इसके साथ ऐसे जोड़ दिए। नहीं अरे हाँ, अरे हाँ बोलो जोर से थोड़ा। आओ इधर लाओ, एनने वाला इसको ऐसे ऐसे मोड़ दिए। कैसे तुम लोग हाथ तार को ऐसे कस के ऐसे मोड़ देते हो? अरे नीचे ले आओ थोड़ा, तो इधर लाए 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 लाए, यहाँ एक रेसिस्टेंस हो गया और नीचे हो गया, इधर प्लस ये माइनस ऐसे। अरे हाँ, और ये गोल घेरा। हाँ, ये बैटरी का नाम कोची? यस करेक्ट, इस बैटरी का नाम वी सी सी, ई ना कि वी बी बी लगा देना, जो है सो है। वीसी वी बी बी तो है ही नहीं है इसमें, कि है जो नाम है वही लेंगे। इसका भी नाम क्या? यस, इसका नाम क्या? Yes, very good. अच्छा, इसका नाम क्या? यहां से यहां तक का वोल्टेज का नाम क्या? V B, very good. और इसका नाम क्या? V C, very good. अच्छा, पोलैरिटी जानते हो, ये प्लस और ये माइनस, ये प्लस और ये माइनस, समझते हो? बस इतना जिसको आ गया, बस अब इसके बाद चुटकी बजेगा। पांच गो स्टेप जो बताए पांचों स्टेप फॉलो हो जाएगा, बन जाएगा। बाबू इस तरह के स्टेप्स तोड़ के अगर बनाओगे तो एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ये गारंटी है मेरा, ठीक है। अब यहां तक मैं किसी को कुछ क्वेश्चन पूछना है? एनीबॉडी? कोई देख लो कि इसमें कोई दिक्कत, क्योंकि अब इसके बाद पांच जो जो स्टेप पढ़े बोले हैं उसको मैं पढ़ते जाऊंगा और एक एक करके आपके सामने रखते जाऊंगा, और अब देखिएगा पांच मिनट से ज़्यादा नहीं लगने वाला है, आपको समझ में आ जाएगा। कोई anybody any question, anybody any question check कर लो, देख लो, कोई दिक्कत नहीं। चलिए सर, एनालिसिस करने से पहले हमें सर्किट्स को चेंज कर देना है। और क्या एक बच्चे ने क्वेश्चन पूछा, क्या हमें ऐसे चेंज करके कॉपी में शो करना पड़ेगा? तो यस, आप कर दीजिएगा। आप एग्जामिनर को ये बताइएगा कि मैंने इस सर्किट को इस सर्किट की तरह बनाया और इस सर्किट को इस सर्किट की तरह बनाया, अब मैं इस सर्किट में के वी एल लगाने जा रहा हूं। अरे हाँ, चलिए के वी एल लगाते हैं। नेक्स्ट इसी में के वी एल लगा देते हैं। लगाएं स्टेप बाय स्टेप, जगह बहुत ज़्यादा है। हाँ, सबसे पहले ये लूप नंबर वन है और इसे बेस सर्किट कहा जाता है। क्या बोलते हैं? और ये कलेक्टर सर्किट कहा जाता है। क्या इसको कौन सर्किट बोलते हैं और इसमें क्या बोलते हैं? मैं यहां के वी एल लगाऊंगा ऐसे, इसमें भी के वी एल लगाऊंगा ऐसे, कोई दिक्कत? चलिए सबसे पहला स्टेप याद करा देते हैं, अगर आपको याद नहीं है तो पीछे पलट के देखिए, पहले पीछे पलट के देखिए, पहले क्या है, draw the base circuit, circuit base circuit भी बन गया और कलेक्टर सर्किट भी बन गया, बन गया ना। अब बोलता है कि कहता है सबसे calculate I B by applying K V L in the base circuit. सबसे पहले के बेस सर्किट में के वी एल अप्लाई करेंगे और क्या निकालेंगे? यस, आई बी निकालेंगे। चलते हैं, जल्दी आइए। हाँ, तो आइए सबसे पहले पहला स्टेप नंबर वन, चलें जी स्टेप नंबर वन। अरे लड़का चलें स्टेप वन। स्टेप वन में एक लड़का बहुत अच्छा से बोला स्टेप वन का नाम भी लिखेंगे, तो क्या निकालने जा रहे हो? Calculate I B. क्या निकालने जा रहे हो? कैलकुलेशन, अरे कैलकुलेशन कर दो, अच्छा रहेगा। कैलकुलेशन, अरे हाँ जी, calculation of I B, I B का कैलकुलेशन करेंगे यहां पर। तो उसके लिए तुम क्या करेगी, बे क्या, क्या करेगा जी, बेस सर्किट में केवीएल लगाएगा। चलिए इधर से चलते हैं, ऐसे गए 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 गए, माइनस वीसीसी मिलेगा। अरे हाँ जी हाँ, इसको यहाँ पर और एक थोड़ा सा लाइन छूट गया, एक क्या छूटा जी, तो अप्लाई केवीएल लिखना जरूरी है, तामझाम बोलते हैं इसे। Apply K V L in base loop, कौन सा लूप, अरे कौन सा लूप, कौन सा लूप, हाँ बेस लूप। बेस लूप में क्या लगाना है, केवीएल। चलिए बेस लूप में केवीएल लगाते हैं। केवीएल लगाने जा रहे हैं बाबू, और केवीएल लगाने के लिए हम लोग यहाँ से चलेंगे। सबसे पहले माइनस वीसीसी मिलेगा। अरे हाँ, आगे बढ़ो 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 बढ़ो। अरे एक, अभी सर इसमें करंट तो दिए ही नहीं आप, आप अपने मन से आईबी आरबी बोल रहे हैं। अरे रुको भी, अभी करंट वहां से शुरू ही नहीं किए थे, नहीं ना किए थे। अब करंट फिर से चलते हैं, फिर से आते हैं। चलो एक बात सुनो कि यहाँ करंट तो बांटे ही नहीं थे सर, वहां करंट आप कैसे बांट दीजिएगा, जबरदस्ती है। और सुनिए, ये जो यहाँ से करंट हम लेंगे जबरदस्ती, जो भी मान लो कि पांच एम्पियर होगा, अरे हाँ तीन एम्पियर होगा, दो एम्पियर, जब न्यूमेरिकल आएगा तो कुछ ना कुछ वैल्यू देगा। अरे हाँ या ना, हाँ, हम उसको यहाँ पर न्यूमेरिकल वैल्यू को अपने मन से क्या मान रहे हैं, सुनना, I B plus I C, क्या मान रहे हैं बताओ, I B plus I B plus काहे माने सर, क्योंकि हमें मालूम है क्योंकि दो रास्ते बनने वाले हैं और एगो बेस के तरफ जाएगा और एगो, एक लड़का बोला आप अपने मन से कैसे मान लिया आई बी आई सी, अरे कुछ मानो ना, मान लो यहां से सात एम्पियर आ रहा है, सात मिली एम्पियर आ रहा है, कितना, तो इधर कुछ जाएगा, इधर कुछ जाएगा, जाएगा, इधर वाला जाने को हम बेस मानेंगे, इधर वाले जाने को आप तो दो ना जी, यहां से मिल के कौन करंट आ रहा है बोलो, आई बी प्लस, तो इधर करंट जाएगा उसका नाम बोलो, वेरी गुड, इधर जो जाएगा उसका नाम बोलो, यस। अब बोलो इसमें कौन करंट आने लगा, यस, इसमें कौन करंट आने लगा, आई सी। नहीं समझ में आया, इसका मतलब ये वाला करंट ऐसे फ्लो कर रहा है, हाँ, अरे हाँ, कुछ नहीं बोलता है, ऐसे कर रहा है ना जी। और इधर का करंट का डायरेक्शन वहां कैसे है, अरे देखो प्लस से होते हुए रेसिस्टेंस के तरफ, प्लस से होते हुए रेसिस्टेंस के तरफ, नहीं देख रहा है,
सर उसमें भी तो प्लस होकर रेजिस्टेंस है।
हाँ उधरे तो है, तो प्लस से होते हुए रेसिस्टेंस, देखो ना प्लस से होते हुए रेसिस्टेंस, नहीं, हाँ ना, कंफ्यूजन तो नहीं है, फिर चेक कर लो एक बार, कहीं ऐसा तो नहीं कि हम कुछ बदल दिए, अरे हाँ कुछ बदले, कुछ बदले, अरे देख लो एक बार, ठीक है। अब बताओ केवीएल माइनस वीसीसी यहां से जाएगी, यहां लिखेगी plus I B R B plus yes I B into R B, very good. उसके बाद यहां से ऐसे plus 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 V B E बराबर लड्डू। अरे हाँ जी, हमें क्या कैलकुलेट करना है, आई बी, यहां से आई बी निकलेगा, इसको उधर भेजिए तो आई बी बराबर आई बी बराबर, ये दोनों उधर जा रहा है, यहां लिखेंगे V C C minus V B E, yes sir. और यहां से आई बी निकल गया सर, आई बी बराबर भी, अरे सॉरी I B R B लिखाएगा, गलती लिखा गया, ओहो, I B into R B बराबर, तो यहां आई बी बराबर V C C minus V B E बटा में आर बी। नहीं समझ में आया। ये मेरा पहला एक्सप्रेशन पूरी तरीके से, सुंदर तरीके से, अच्छे तरीके से, बढ़िया तरीके से, ठीक है, गुड तरीके से बन गया। पहला स्टेप कंप्लीट, कोई प्रॉब्लम नहीं। अरे सर हमें आई बी थोड़ी निकालना है, हमें क्यू पॉइंट निकालना है। क्या निकालना है? Q point. तो क्यू पॉइंट में दो चीज होता है, आई सी और वी सी, तो आई सी निकालना है। अगला स्टेप टू, स्टेप टू लिखो जी, स्टेप टू, स्टेप टू में क्या लिखेंगे? कैलकुलेशन, कैलकुलेशन ऑफ क्या? आई सी, कैलकुलेशन ऑफ आई सी। और आई सी का फॉर्मूला होता है बीटा इंटू आई बी। अरे हाँ कि ना? यस। और सर क्या बीटा हमें पता है? तो बोले मैं क्वेश्चन में दिया रहेगा बीटा, एकदम मस्त है वो, एकदम मैन्युफैक्चरर जो कंपनी बनाती है वो बीटा डिजाइन करते समय फिक्स करके देती है हमें, वो क्वेश्चन में ही मेंशन रहेगा। क्या आई बी दिया रहेगा? अरे आई बी तो अभी निकाला तुम, ये दोनों मनवा रखोगे क्वेश्चन में तो आई बी निकलेगा। यस, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, बीटा इंटू आई बी का मान लाओ V C C minus V B E बटा में आई बी, बस। या इसका ड... अच्छा अच्छा सॉरी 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 बच्चा, I am very very sorry. तो यहां पर क्या लिखेंगे, बोलेंगे आर बी। ये दो स्टेप खत्म हुआ। ये दूसरा स्टेप को भी हम लोग इसको थोड़ा घेरा में घेर देते हैं तो अच्छा लगेगा, ठीक है, और कुछ नहीं, ये हो गया हमें दो चीज, स्टेप टू। अब चलते हैं स्टेप टू के बाद स्टेप थ्री, लास्ट स्टेप होगा, जो कि जगह नहीं होने के कारण हम लोग यहाँ के वी एल लगाएंगे, लगा लेते हैं पहले। चलिए यहाँ से चलते हैं पहले के वी एल, यहीं पर थोड़ा एक दो स्टेप हो जाएगा तो उसको अगले इक्वेशन में हम लोग लेके जाएंगे। तीसरा स्टेप लिख रहे हैं जी, देखो तीसरा स्टेप,
थोड़ा छोटा करके ऊपर कर दीजिए।
हाँ नो फिर दिक्कत हो जाता है, वैसी रहना हमको वैसे अच्छा नहीं लगता है। अप्लाई, ठीक है, अप्लाई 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 के, सॉरी स्टेप थ्री ना जी पहले, हाँ स्टेप थ्री बोलना चाहिए तुम लोगों को। स्टेप थ्री बनाइए sir, step three, step three लिखिएगा, स्टेप थ्री, स्टेप थ्री। जब स्टेप थ्री में जाएंगे तीसरे में लिखेंगे कैलकुलेशन और calculation of V C E. Yes, इसके लिए तुम क्या करोगे कि apply K V L in output loop या के सॉरी आई सी लूप ना जी, अप्लाई अप्लाई के वी एल, क्या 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 के वी एल इन इन कौन सा लूप, कलेक्टर लूप, कौन loop, collector loop, collector loop में के वी एल अप्लाई करेंगे। एक स्टेप से हो जाएगा काम कलेक्टर लूप से मेरा, ठीक। चलिए सुनिएगा, सॉरी बच्चों, हाँ तो इसको मिनिमाइज कर देने से काम हो जाएगा। अरे ऐसे कैसे हो गया? इसीलिए तुम लोग को बोलते हैं, चलो तुम लोग बदमाशी करते रहती है सब। अरे खुलेगा, चलो ओके, चलो हमको लगा मिनिमाइज करने में पूरा मिनिमाइज हुआ। चलो जी लड़का के वी एल लगाओ, यहाँ से लगेगा के वी एल के वी एल के वी एल, इधर गए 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 गए, minus minus V C, minus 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 V C, yes sir okay. इधर गए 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 गए, माइनस आई सी आर सी, जाने डायरेक्शन इधर तुम उल्टा, माइनस आई सी आर सी, और उसके बाद plus plus V C E plus V C बराबर जीरो। अरे वी सी सी हम भी लिखे हैं, ठीक से देखो ना, तो लोग बुलवा के गलत करवा देता है। वी सी सी बराबर जीरो, कोई दिक्कत नहीं। अब यहां से हम निकालेंगे, उसका नाम है वी सी, क्या निकालेंगे? वी सी को उधर भेज देते हैं, तो यहां से निकलेगा वी सी ई, वी सी ई बराबर, चलिए वी सी बराबर इसको उधर भेजेंगे तो इधर क्या हो जाएगा बोलो, V C C minus I C into R C, कोई प्रॉब्लम नहीं ना। और इसको हम लोग थोड़ा घेरा लगा देते हैं, कोई दिक्कत घेरा लगाने में? किसी को घेरा लगाने में कोई प्रॉब्लम नहीं ना? देखिए सर घेरा समझ में आ गया होगा। तो आपको तीन चीजें निकली। फाइनली लास्ट में यहाँ थोड़ा जगह है और मैं यहीं पर थोड़ा घेर के लिखूंगा। लास्ट में क्यू पॉइंट निकालना था हमें, और क्यू पॉइंट का जो कोऑर्डिनेट होगा वो यहाँ लिखिएगा ऐसे क्यू पॉइंट लिखकर, और क्यू पॉइंट बराबर होगा सबसे पहले वी सी ई जो भी मान आया होगा कैलकुलेशन न्यूमेरिकल से, और एक हो गया आई सी, यहां से आई सी निकलेगा। अरे हाँ जी, बस इतना ही लिख दीजिएगा, आपको क्यू पॉइंट कैलकुलेट हो गया। यानी कि कभी भी एग्जाम में आए तो थोड़ा सा लैंग्वेज लिखना है, जो कि पेज पिछला पेज में है ये लैंग्वेज, सर्किट बना दिए, अरे हाँ जी, उसके बाद इसका एनालिसिस करके दिखाना है, अंतिम क्षण तक हमें ये बताना है कि ये इसका एनालिसिस करके तीन स्टेप शो करना है, और लास्ट में हमें हमें क्या मिलेगा, क्यू पॉइंट निकाल के दिखाना है। इतना कीजिएगा तो आपका पहला बायसिंग सर्किट खत्म हो जाता है। और यहाँ पर क्यू पॉइंट लास्ट में निकालना, हर में यही स्टेप करना है, बट सब में सर्किट का नेचर बनने की सर्किट का डायग्राम बदलेगा। क्या बदलेगा? यस। अब अगर समझ गए होंगे बहुत अच्छी बात है, नहीं समझे दोबारा समझाएंगे। चलिए तो इसमें इतना ही रखते हैं, अगला वाला में फिर से बात करेंगे। Thank you.